सीजन 3 एपिसोड 10 स्टार्ट होता है और ये जो सीन है ये सॉल और जग के बेच्पन का सीन है इस सीन में जग सॉल को एक स्टोरी सुना रहा होता है ये टेंट में होते है और लैम के लाइट में ये स्टोरी वो से सुना रहा होता है फिर से हम सीरीज के प्रेजिंट में आ जाते है, किम होस्पिटल में होती है, स्वाल उसे मिलने आया होता है स्वाल डॉक्टर से बुच्टा है, कि क्या अब मैं इसे डिस्चार्ज लेकर ले जा सकता हूँ फिर किम उसे उस जगा लेकर आती है जहाँ उसका accident हुआ होता है उसके case के सारे papers वहाँ पड़े होते है सो उसे सब उठा रहा होता है Nixon में हम जब आते हैं तो चक और जो हेचे जम का board होता है उनके बीच में meeting चल रही होती है चक resign नहीं करने वाला तो वो बोलता है कि हमारे पास तीन option है मैं इस firm को sue कर सकता हो जिसे firm के reputation मिट्टी में मिल जाएगी next option है तो यहाँ तुम्हें मुझे बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे इसे तुम्हें firm को ही बेचना पड़ सकता है और third option है कि मैं यह सब भूल जाओंगा और simple handshake से हमें मामला उल जा लेंगे हावर्ड फिल सबको बाहर जाने के लिए बोलता है चक उसके बास आता है तो हावर्ड उसे एक check देतेता है तब चक बोलता है कि तुम्हें कैसे दे सकते हो इसे तुम्हें firm बेचनी पड़ सकती है हावर्ड बोलता है कि मेरे personal funds में से है उसने कुछ loans भी लिये होते है तो हावर्ड फिर office में announce करता है जब को फिर वो सब अलविदा कहते है जब next morning उठती है तो Saul ने उसके लिए breakfast वगरा बनाया होता है उसे electrolyze चाहिए होते है इसके लिए वो उसे drinks देता है Saul उसे बोल रहा होता है कि office का सब सामान अब हम फिर से घर में वगरा लाग कर रख देंगे अब office को वो rent में देने वाले होते है तुम बोलती है कि तुमको ना बोल रहे थे Saul बोलता है कि मुझे उन चीजों से फरक नहीं बढ़ता कि महीं उसके लिए बहुत ही important है कि मुझे बोलती कि जब मेरा accident हुआ तो मुझे पता ही नहीं चला कैसे मैं वहाँ तक पहुच गई मैंने तीन ब्लोक से गाड़ी चला ही और मुझे कुछ भी उसका याद नहीं आ रहा मैं किसी को मार भी सकती थी Saul बोलता है कि तुमें इसकी चिंदा करने के कोई भी ज़रूरत नहीं है तुम अब यहाँ हो यही important है मैं अब सब ठिक कर देने वाला हूँ नेक सीन में हमें दिखता है कि नाचो के फादर के शॉप में सालामांका वेगरा सब आते है नाचो सालामांका को अपने फादर से मिलने नहीं दे रहा होता पर सालामांका उसके फादर को देख लेते और खुदी जाकर आते है वो वो डेबल पर पैसे रखते है नाचो के फादर वो सब पैसे नहीं ले रहे होते तो नाचो बोलते हैं कि हमारी पूरी फैमिली के लिए सोचो वरना साला मांका हमें मार देंगे फिर नाचो के फादर ये पैसे ले लेते हैं साला मांका जब बाहर निकलते हैं नाचो उनसे बोलता है यह सा फिर से नहीं होने वाला मैं उनको समझा देने वाला हूँ मेरे फादर को भी problem नहीं create करने वाले किम घर पर होती है तो उसकी secretary उसके सारे जो files होते है वो घर पर ला देती है जो उसके appointment होती है वो भी postpone कर देती है किम अब tension नहीं ले रही होती किम हमें फिर movie shop में दिखाई गई है वो 10 movies rain करती है अब वो चरा enjoy करना चाती है चक के साथ जो भी हुआ इसकी वज़े से Saul को बुरा लग रहा होता है फिर वो Saul से बोलता है कि जो भी कुछ हुआ अगर मैं अलग तरीके से कर सकता था तो मैं कर डालता मुझे और एक chance मिला तो मैं 100% किसी अलग तरीके से सब भी करूंगा चक उसे बोलता है कि तुम क्यों कर रहे हो Saul बोलता है कि हम brothers है हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए चक बोलता है कि तुम ये try भी मत करो तुम हमेशा एस सब करते हो कुछ भी जिसे करते हो जिससे लोग hurt हो जाते है उसके बाद तुमें फिर बुरा लगता है और तुम फिर से उनकी माफिय मांगने के लिए आते हो पर जो damage होता है वो हो चुका होता है तुम सुदर नहीं सकते तुमें अब try भी नहीं करना चाहिए जो तुम हो वैसे तुमें अपने आपको accept करना चाहिए चक फिर उसे बोलता है कि मुझसे वाफिय मांगने के कोई भी जरूरत नहीं है हम दोनों अलग-अलग है और हम एक दूसरे को समझ नहीं पाते जैसे सब चीज़े है वैसे ही ठीक है यानि कि उनकी रिलेशन्शिप लट हो चुकी है वैसा ही उसे अच्छा लगता है जग उसे बोलता है तुम मेरे भाई हो पर फिर भी तुम कभी मुझे इतना मैटर ही नहीं की है मैं तुमें कुछ भी नहीं समझता तुम मेरे लिए एक्जिस्ट भी नहीं करते सॉल फिर वहाँ से चला जाता है चक के घर में अब पूरी लाइट्स विगरा होती है वो अब इस बिमारी से अच्छी दरखी से लट रहा होता है वो घर में कुक कर रहा होता है और सब चीजे इलेक्ट्रिसिटी से जो रिलेटेड होती है वो अब कर सकता है पर उस रात उसे फिर से जरह तकलिफ होने लग जाती है वो अपने बेट का लैंप होता है वो बन कर देता है उसके बाद भी उसे तकलिफ होती है पुरी घर के लाइट्स वगरा वो बन कर दिता है अब सेडलमेंट होने वाली है इसलिए हम इस लाइंडरी के पास सौल आता है सौल उसके लिए गेक वेगरा लाता है बलोंस भी लाता है लाइंडरी बहुत ही दुखिय होती है सॉल बोलता है कि क्या अभी भी तुम्हारे फ्रेंड्स ने तुम्हारे माफ नहीं किया रैंडरी बोलती है कि अभी भी भी वो मुझसे अच्छे बात नहीं कर रहे है अब तो वो तुमसे अच्छी बात करेंगे विस ओल को बुरा लगता है कि उसकी वज़े से रैंडरी के फ्रेंड चले गए है इसलिए रैंडरी के फ्रेंड से वो मॉल में मिलता है उसे समझा रहा होता है पर वो कुछ भी नहीं उसकी मानती नेक्स दिन चक इलेक्टिसिटी वालों को कॉल करता है उसका जो मीटर होता है वो अभी भी ओन होता है और उसे लग रहा होता है कि घर में एलेक्टिसिटी फ्लो हो रही है जब वो एलेक्टिसिटी वालों को कॉल करता है तो बहुत दिन उसे वेट करना होता है वो सब पूरे घर को चेक करता है, पूरे लाइट्स वेगरा वहाँ से निकाल लेता है, फिर भी उसे लगता है कि यहाँ कुछना कुछतो है, फिर वो एक हादोडा लेता है और वाल्स को तोड़ने लग जाता है, वायर्स को वहाँ ढोडने लग जाता है, उसे वायर कही भी मिलती और फिर में क्लिक होते हैं वह उती है लो बोलते वह एच्चा घर तुम यह जो बोलते हैं तुम मुझे ऐसे नहीं बता सकते हैं सालमांका उन सब को भीट में जाने के लिए बोलता है गांजा बोलता है कि तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम क्या बोल रहे हो इससे तुम ट्रबल में आ सकते हो सालमांका बोलता है यह जो सब बिजनेस है यह सिर्फ मैंने ही खड़ा किया है तुम मैंसे मुझे इससे इस्टिक नहीं कर सकते है फिर वो बहुत इचिर जाते है और उसे हार्ट की कंडिशन होती है इसलिए उसे तकलिफ होने लग जाती है सालमांका फिर गोली लेते है पर अल्डेडी नाचो ने वो चेंज कर दी होती है इसलिए वो उनको कुछ फरक नहीं पड़ता जमिन पर गिर जाते है आमोलन चे बुलाते है वो बहुत क्रिटिकल कंडिशन में होते है नाचो सालमांका की जो पिल्स होती है वो चेंज कर देता वह अपना अटेंशन उसे बताता है मिस लैंडरी की situation उससे figure out नहीं हो रही होती फिर उसे एक idea आता है फिर उसे वो करना नहीं होता मिस लैंडरी की उसके friends के साथ जो friendship है उसे उससे फिर से बनाना होता है फिर वो old day job में जहाँ सब व्योगा करती है वह आ जाता है वह उसने माइक लगाया होता है वह फिर वो डेवी साइन में जहाँ वो पहले job करता था वो आगे assistant होती है उसे बुलाता है वो फिर बाहर जाकर बात करते हैं यह जो बाते होती है उसने speaker अंदर ही छोड़ा होता है यानि सब को पता चल सके यह क्या बात करे है फिर वो सॉल को बोलती है कि तुमने सब को धोका दिया है कैस जैसा था उसे तुमने miss represent किया है miss landry को भी तुमने जूट बोकर उसे hurt किया है उसके सारी friends को उसके खिलाफ तुमने कर दिया है सॉल बोलता है कि मुझे इससे फरक नहीं बढ़ता उसे बोलती कि तुम कैसे आदमी हो वो बोलता है कि इससे मैं अमेर हो जाने वाला हूँ सॉल जान बुझ कर कि वो गलत आदमी यह सब को convince कर रहा होता है फिर वो old ladies उससे बहुत ही चिर जाती है और फिर से लैंडरी को फ्रेंड्स बन जाती है अफ ओफेस को वरेंड करने वाले होते है तो किम और सॉल एक फिर से एक बार अपने ओफेस को देख लेते है चक अपने घर पर होता है और रात हो जाती है फिर भी उसे electricity कहा से आ रही है यह पता नहीं चलता उसके पाद जो लैंप होता है वो खुदकुशी करने के लिए उसे गिरा देता है पूरे घर में आग लग जाती है यही सीजन खतम हो जाता है